असलाम उलेकम एवरिमन तो आज की रेसिपी है मज़ेदार से बंजाबी छोले मसाला तो चले शुरू करते हैं सबसे पहले दो कप छोले लेंगे और राद भर सोक कर लेंगे यहां पर जो छोले आपको दिखाई दे रहे हैं वो और डी सोक हैं तो हम इसको कुकर में चड़ाएंगे तो इसमें हम एट करेंगे अराउन आधा लेटर पानी और एट करेंगे एक दालचिनी का टुकड़ा दो बेई लीव्स और एक टी स्पून नमक चार से पान सीटियों क प्रेशर कुक करेंगे और अब हम आगे बढ़ते हैं और बनाते हैं पज्जाबी जोले का मैजिक मसाला जो के कुछ इस तरह से हैं एक बड़ी चमच काले मिर्च एक बड़ी चमच अनारदाना एक बड़ी चमच जीरा देड़ बड़ी चमच धन्या चार सुखी लाल चार हरी इलाइटी चार लॉंग तमाम खरे मसालों को हम ड्राय रोस्ट कर लेंगे अगर आप मेरे चैनल पर नहीं हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी हिट कर लें ताक कि आपको मेरे नए रेसिपीस की नोटिफिकेशन मिलती रहें तमाम मसालों को ड्राय रोस्ट करेंगे लेकिन एक बात का जरूर खयाल रखेगा मेडिया मांच पे ही इन मसालों को भूनना है अब इन मसालों से अरोमैटिक खुश्बू आ रही है क्योंकि हम मेडिया मांच पे भून रहे हैं तो यह प्रोसेस थोड़ा लंबा जाएगा तो आपको थोड़ा पेशन्स के साथ तमाम स्टेप्स को फॉलो करेंगे तो हमारी रेसिपी एकदम डिलिशियस और लाजवाब बन के तयार होगी अब आप देख सकते हैं हमारे मसाल होने लगा है बहुत ही प्यारी और मैटिक खुश्बू आने लगी है इस पॉइंट पे आपको बहुत खयाल रखना पड़ेगा क्योंकि मसाले चल सकते हैं दो से तीन मिनिट हो चुके हैं मसालों को भूनते हुए अब हम इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे ठंडा और फिर एक मिक्सर ग्राइंडर में डालकर इसका फाइन पाउडर बना लेंगे और साइट में रख देंगे और अब चलते हैं इसके अगले प्रॉसस की तरफ तीन टेबल स्कूल ऑयल हमने करम कर लिया है और उसमें एड करेंगे एक टेबल स्पून जीरा दो मेडियम साइ राइस की प्यास का हमने बेस बना लिया है और अब हम वो ऐट करेंगे ऊयल में प्यास को गोल्डन ब्राउन होने तक पकाना है और इसके लिए पांसे शे मिनिट लगेंगे हमें 5-6 मिनिट हो चुके हैं प्यास को भूनते हुए और आप इसका कलर देख सकते हैं कि चेंज हो चुका है अल्मस्क गोल्डन ब्राउन हो चुका है तो अब इस पॉइंट पे हम जिंजर गालिक पेस्ट आड पर अच्छे से आयल में बूनेंगे और यहां पर हम लेंगे दो टेबल समस हुए ताकि हमारा मसाला ना जलें जिंजर गालिक पेस्ट को अच्छे से भूनना है जब तक उसकी कच्छी हमें निकलना जाए тот दो मिनिट हो चुके हैं जिंजर गार्लिक पेस्ट को भूनते हुए अब इस पॉइंट पे हम आड़ करेंगे आधी छोटी चमच गरम मसाला अब हम इसमें तीन टमाटरों का पेस्ट आड़ कर रहे हैं अब इन तमाम मसालों को अच्छे से मिक्स करेंगे और लिट क्लोज करक आठ से दस मिनिट तक पकाएंगे दस मिनिट हो चुके हैं और आप देख सकते हैं कि टमाटर हमारे कितने अच्छी तरीकी से पक चुके हैं कितने अच्छी तरीकी से ओयल स्प्रिट हो चुका है इस पॉइंट पे बार्या आती है हमारे पाउडर मसालों की एक टीस्पून क गल्दी और आधा टी स्पून जीरा पाउडर इन सब मसालों को हम अच्छे से मिक्स करेंगे और लिट बन करके दो मिनिट के लिए हमने पका लिया है अब बारी आती है हमारे पंजाबी छोले मसाली की जो के हमने इस वीडियो के शुरुवात में बनाया है वह आट करेंगे ट 2.5 आफ टी स्पून तमाम मसालों को हमने अच्छे तरह से मिक्स कर लिया है और अब हम आट करेंगे बॉयल छोले छोले लेगल करने के टाइम में जो पानी होता है उसको आपको फेकना नहीं है उस पानी को आपको इस टाइम में इस्तिमाल करना है आप consistency के हिसाब से यूज कर सकते हैं जितनी आपको gravy की थिकनस चाहिए उस हिसाब से आप उस पानी का यूज करें एक अच्छा mix देने के बाद यहां पे हमने एक टेबल स्पून कसूरी मेथी एट कर लिया है और mix करके lid close करके दो मिनिट तक हमने इसे पका लिया है लो फ्लेम पे इस स्टेज पे हम नमक चेक करेंगे हमारा नमक बिल्कुल सही है अगर आप बनाने के टाइम में अगर कम्याँ जादा होता है तो उस हिसाब से आप नमक को बराबर कर लिए जिएगा दो से तीन हरी मिर्चे स्लिट करके यहाँ पे अब हम एट करेंगे और तक्रीबन एक कप हरी दनिया को चौप कर लेंगे और वो भी इसमें एट कर लेंगे हमारे पंचाबी छोले मसाला सर्फ करने के लिए तयार है चले डिशाओट करते हैं इस रेशिपी को आप भटूरे के साथ खा सकते हैं बटरनान के साथ खा सकते हैं बूरीयों के साथ भी खा सकते हैं मेरी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राइ करिए और अच्छा लगा तो कमेंट्स में ज़रूर बताएं मेरे चानल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन प्रेस कर ले ताकि आपको नोटिफिकेशन्स मिलते रहें जब भी मैं नई रेसिपी अपलोड करूंगी मेरे रेसिपी इसको अपने फ्रेंज और फैमिली के साथ शेयर करें और वीडियो को लाइक करें फिर मिलते हैं नई रेसिपी के साथ तब तक के लिए इस रेसिपी को ट्राइ करें और एंजॉय करें